बात करेंगे महाराष्ट्र के ठाणे की। ठाणे जिला के बदलापुर शहर में एक नामी स्कूल के अंदर दो नाबालिग लड़कियों से कथित यौन शोषण का मामला सामने आया है। इसके बाद इलाके में गुस्से की लहर देखी गई। बदलापुर के हजारों लोग विरोध के लिए सड़कों पर उतरे। लोगों ने ट्रैक पर उतरकर बदलापुर रेलवे स्टेशन को ठप कर दिया। कई घंटों तक ट्रेनों की आवाजाही बाधित रही। पश्चिम बंगाल के कोलकाता में ट्रेनी महिला डॉक्टर से रेप और हत्या के मामले के बाद उपजा जन आक्रोश अभी थमा नहीं कि अब बदलापुर की घटना ने जनता के गुस्से को और ज्यादा बढ़ा दिया है। यौन शोषण के विरोध में दोषियों को तत्काल सजा देने की मांग को लेकर सड़कों पर उतरी भीड़ को नियंत्रित करने के लिए पुलिस की एक बड़ी टुकड़ी तैनात की गई थी। साथ ही लोगों के गुस्से के आगे पुलिस भी बेबस नजर आई। आखिरकार शाम ढलते ढलते पुलिस ने लाठियां बरसाकर प्रदर्शनकारियों को रेलवे ट्रैक से हटाया और पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच पथराव भी देखने को मिला। पुलिस के मुताबिक इस पूरे मामले में अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया गया है और साथ ही केस दर्ज करके ढिलाई बरतते हुए पुलिस वालों पर भी कार्रवाई की बात कही गई है। स्कूल ने भी इस पूरे मामले में शामिल लोगों को निलंबित कर दिया है, निकाल दिया है। महाराष्ट्र सरकार के मंत्री और बीजेपी नेता गिरीश महाजन ने धरना स्थल पर जाकर लोगों से चर्चा करने की कोशिश की थी। हालांकि गुस्साए प्रदर्शनकारियों की भीड़ के सामने वो ज्यादा देर टिक नहीं पाए, ज्यादा देर बोल नहीं पाए और वहां से चले गए। हालांकि उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि ये आंदोलन राजनीतिक रूप से प्रेरित है और इसमें हमने एसआईटी का गठन किया है। प्रदर्शनकारियों ने अभियुक्त को कड़ी सजा देने की मांग की। महाराष्ट्र के गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस ने भी यहां पर सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। अब ग्राफिक्स पर एक नजर डालेंगे और जानेंगे कि क्या है ये पूरा मामला। दरअसल बदलापुर के एक नाम गिरामी स्कूल में दो बच्चियों के साथ यौन उत्पीड़न का ये मामला सामने आया है। इसमें नाबालिगों की उम्र चार और छह साल बताई जा रही है। दोनों ही बच्चियां यहाँ पर परीक्षा देने स्कूल पहुंची थी और उसी दिन स्कूल के एक सफाई कर्मी ने कथित तौर पर उसके साथ यौन उत्पीड़न किया। ये मामला तेरह अगस्त का है। दोनों बच्चियों में से एक ने सोलह अगस्त को अपने माता-पिता को ये पूरी वारदात बता दी। अभियुक्त को सत्रह अगस्त को ही फिर गिरफ्तार कर लिया गया और इस पूरे मामले में दर्ज करवाई गई शिकायत के आधार पर बताया जा रहा है कि सफाई कर्मी ने बच्चियों के साथ स्कूल में टॉयलेट में यौन उत्पीड़न किया और स्कूल प्रशासन ने इस पूरे मामले में प्रिंसिपल, क्लास टीचर और एक अन्य महिला कर्मी को भी निलंबित कर दिया है। साथ ही शिकायत में यह बताया गया है कि दोनों में से एक बच्चे ने सोलह अगस्त को स्कूल जाने से इनकार किया था और जिससे उसके माता-पिता को पहले ही शक तो हो गया था। संदेह के आधार पर ही उसने बच्ची को यहाँ पर जांच के लिए अस्पताल वो ले जाते हैं और बच्ची के प्राइवेट पार्ट में चोट की पुष्टि डॉक्टर्स ने की। बच्चों ने यहाँ पर बच्ची ने कथित तौर पर अपने माता-पिता को ये बताया कि दादा, यानी कि दादा जो है मराठी में भाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है महाराष्ट्र में इस शब्द का प्रयोग। उन्होंने कहा कि दादा ने मेरे कपड़े उतारे और मेरे प्राइवेट पार्ट को छुआ। बच्ची के माता-पिता का आरोप है कि उनकी शिकायत के 10 से 11 घंटे बाद ही एफआईआर दर्ज करवा दी गई और इस घटना के विरोध में बदलापुर के लोगों ने मंगलवार को बदलापुर बंद का आह्वान किया था। हजारों की तादाद में लोग सड़कों पर उतरे, स्कूल के सामने विरोध प्रदर्शन किया गया। विरोध प्रदर्शन करने के बाद अभियुक्त को कड़ी सजा देने की मांग रखी गई। प्रदर्शनकारियों की मांग है कि उस व्यक्ति को फांसी दी जाए जिसने यह अपराध किया है। और इस बीच यहाँ पर उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने भी ठाणे पुलिस आयुक्त को इस पूरे मामले की कार्रवाई करने में देरी करने वाले बदलापुर पुलिस थाने के सीनियर इंस्पेक्टर समेत तीन कर्मियों को तुरंत निकाल दिया, आदेश दिया है और ऐसे में ट्रेनें रोकी गई थी। अब क्या हालात है इस पर बात करते हैं। दरअसल नाराज प्रदर्शनकारियों ने बदलापुर रेलवे स्टेशन पर ही विरोध प्रदर्शन शुरू किया और इससे रेलवे लाइन पूरी तरह से ठप हो गई थी। मंगलवार को सुबह 10 बजे से ही इस रूट पर ट्रेनों की आवाजाही बंद कर दी गई थी। हालांकि देर शाम तक रेल रोकने वालों को पुलिस ने लाठियां बांध कर जो है वहां से हटा दिया था। प्रदर्शनकारियों ने पुलिस पर पथराव भी किया। जवाब में पुलिस ने बल प्रयोग किया और रेलवे ट्रैक पर जमे लोगों को वहां से खदेड़ दिया। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज करके उनको तितर बितर कर दिया। वहीं महाराष्ट्र के उप यहाँ पर मुख्यमंत्री ने क्या कहा है अब ये जान लेते हैं। दरअसल मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने पूरे मामले पर राज्य के शिक्षा मंत्री दीपक केसरकर से चर्चा की है और तत्काल कार्रवाई के आदेश दे दिए हैं। सीएम एकनाथ शिंदे ने भविष्य में ऐसे मामले सामने ना आए, इसे रोकने के लिए ठोस कदम उठाने के सहित ही इस पूरे मामले को फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाने का भी आदेश दे दिया है। वहीं पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगर स्कूल प्रबंधन की गलती है तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी और इस बीच उन्होंने रेलवे ट्रैक पर प्रदर्शन करने वालों से शांति बरतने की भी अपील की थी।